customizebase बनाने से होता ये है कि जी आपकी जो बेस है या एक फार्मूला क्रिएट हो जाता है जो कि एक बड़ा अच्छा फिनिशिंग वाला रिजल्ट देता है और वाटर प्रूफ हो जाता है क्योंकि तमाम बेसिस आपस में मिल जाती हैं। यहाँ पे मैंने दोनों शेड क्रिस्टीन के बेज और आइवरी जो है वो थोड़ा थोड़ा ले लिया, ठीक है, स्क्रैच करके उसको निकाल लिया। और यहाँ पे जी मैं इनकी डर्मा एक्स यूज़ कर रही हूँ। डर्मा एक्स ज़रा अच्छी कवरेज वाली बेस है, फोर्टीन हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाती है। अगर आप चाहें तो यहाँ पे क्रिस्टीन की स्टिक भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, ये ऑप्शनल है। तो ये हो गई जी अफोर्डेबल बेस। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा जी प्राइमर ले लिया, जितना प्राइमर एक फेस पे पूरा आता है, ठीक है ना, उतना प्राइमर लेना है। अब ये प्राइमर और जी आपकी डर्मा एक्स, डर्मा एक्स या स्टिक बेस और जी आपका जो पैन केक है इसका मिक्सचर जो है वो बहुत बेहतर रहता है। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आपने इसमें डालना है जी फिक्सर, और अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आपने फोर्थ इंग्रेडिएंट इसमें डालना है जी बेबी ऑयल। बेबी ऑयल की जगह आप मॉइस्चराइजर भी डाल सकते हैं, आप कोकोनट ऑयल भी डाल सकते हैं और आप आमंड ऑयल भी डाल सकते हैं। तीन चार ड्रॉप्स डालेंगे और बस इसके साथ आपने इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। अच्छा, ये फार्मूला जब बन जाता है तो ये सारी बेसिस जो हैं आपस में मिल के एक।